नमस्कार दोस्तों, मैं DEEPAK KUMAR स्वागत करता हूं आपका unique study circle by DEEPAK KUMAR channel पे। दोस्तों अगर channel पर नए हैं तो channel को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों ये वाला बेंच है हमारा आर्मी स्पेशल बेंच, और दोस्तों इसमें हम पढ़ते हैं क्या प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज की क्लास का हमारा पहला सवाल क्या है देखते हैं। तो चलिए क्लास शुरू कर रहे हैं इसी सवाल से। तो देखिए दोस्तों पहला सवाल क्या है कि 450 सेबों में से 30% खराब हैं, कितने सेब अच्छी स्थिति में हैं? तो दोस्तों कुल सेबों की संख्या यहाँ पे बताई गई कि जो सेब हैं वे संख्या में 450 हैं। जो सेब हैं दोस्तों संख्या में कितने हैं? 450 हैं, जिसमें से 30% दोस्तों क्या है? खराब हैं। कितने सेब अच्छी स्थिति में है ये हमें बताना है। देखिए दोस्तों कुल सेब हम कितने प्रतिशत समझेंगे? 100%। कोई भी चीज़ दोस्तों अपने आप में कितने प्रतिशत है? 100% है। तो हम मान लेंगे कि माना कुल सेब 100% है। दोस्तों कितने मान लिए हमने? 100%। अब उनमें से जैसे इन्होंने खुद कहा कि 30% सेब दोस्तों किस स्थिति में है? खराब स्थिति में है। तो खराब कितने हुए दोस्तों? 30%। अब दोस्तों अच्छे कितने हैं? अच्छी स्थिति में कितने होंगे दोस्तों? आप क्या करिएगा, अच्छी स्थिति वाले सेब कितने होंगे दोस्तों? उसके लिए क्या करना है, 100 में से 30 को घटा लीजिए। तो दोस्तों इधर कितना बचा? 70%। दोस्तों अच्छी स्थिति वाले सेब कितने हैं? 70%। कुल सेब कितने हैं दोस्तों? 450, जिनमें से अच्छी 30% खराब हैं, तो अच्छी स्थिति वाले कितने हैं दोस्तों? 70%। इसका मतलब हमें 450 का दोस्तों क्या निकालना है? 70% निकालना है। और दोस्तों हम अच्छे से जानते हैं, देखिए या तो हम क्या करें, प्रतिशत को हटाएं और बटे में 100 लिख के करें। चलिए दोस्तों, या फिर हम क्या करें, प्रतिशत से क्या करें, दो जीरो काट दें और इन दोनों की गुणा कर दें। जैसे दोस्तों सात पंजे पैंतीस का पाँच का हासिल दोस्तों कितने? तीन, सात चौक अट्ठाईस और तीन कितने दोस्तों? इकतीस। तो इस तरीके से हमने कहा दोस्तों कि अच्छी स्थिति में सेब कितने हुए? 315 सेब जो है वो अच्छी स्थिति में है। ठीक है दोस्तों, तो अगर हम चाहते तो दोस्तों कुछ इस तरीके से भी कर सकते थे कि 450 का का मतलब गुना 70 और दोस्तों प्रतिशत को बटे में 100 लिख लेते और तब हम दो जीरो काटते, अच्छे से दिखाते इस तरीके से, और इनकी गुणा तो दोस्तों वही कितनी 315 आती। तो उम्मीद है ये सवाल समझ में आया। बढ़ेंगे अगले सवाल पे दोस्तों। ये दोस्तों दूसरा सवाल देखते हैं। तो ये भी कुछ ऐसा ही सवाल है और इसे भी अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं। दोस्तों कहा है कि एक टोकरे में रखे 36% संतरे जो हैं वो क्या है? खराब हैं। यदि इस टोकरे में अच्छे संतरों की संख्या कितनी हो दोस्तों? 144 हो, तो कुल सेबों की संख्या क्या है? तो दोस्तों हम क्या पता करेंगे, हम ये देखेंगे अच्छे संतरों की जो संख्या वो 144 है, तो ये कितने प्रतिशत के बराबर होगा। तो दोस्तों सेबों की संख्या बतानी है हमें कितनी, तो सेबों की कुल संख्या हमने मान लिया कि सेब कुल जो है, टोटल जो है सेब दोस्तों वो 100% है। ठीक है दोस्तों, ये हमने मान लिया। जिनमें से दोस्तों खराब कितने हैं? 36%। खराब संतरे कित-, कितने हुए दोस्तों? अच्छा संतरे हैं दोस्तों यहाँ पे, सेब नहीं संतरे।
तो कुल संतरे सौ प्रतिशत मान लीजिए, जिनमें से खराब कितने हैं दोस्तों, छत्तीस प्रतिशत। तो इसलिए दोस्तों अच्छे संतरे कितने होंगे, देखिए क्या करेंगे। तो दोस्तों सौ में से क्या कर दिया, छत्तीस घटा दिया, तो कितना बचा दोस्तों, चौंसठ प्रतिशत। तो दोस्तों क्या ये चौंसठ प्रतिशत हम एक सौ चवालीस के बराबर रख सकते हैं? कुल संतरे सौ प्रतिशत माने गए, कोई भी चीज़ अपने आप में सौ प्रतिशत मानी जा सकती है, जिनमें से खराब दो कैटेगरी, एक अच्छों की एक खराब की। तो जो अच्छे हैं दोस्तों वे कितने होंगे ये पता कैसे लगे, क्योंकि खराब कितने हैं, छत्तीस हैं, तो सौ में से छत्तीस घटा के दोस्तों अच्छे कितने परसेंट हुए, चौंसठ परसेंट। और जिनकी संख्या, अच्छे संतरों की जो संख्या है दोस्तों वो कितनी बताई गई है, एक सौ चवालीस बताई है। इसका मतलब दोस्तों चौंसठ प्रतिशत किसके बराबर होगा, एक सौ चवालीस की। दोस्तों यहाँ से हम कैसे कुल सेब पता करेंगे, हम कहेंगे कि चौंसठ प्रतिशत बराबर किसके हुआ, एक सौ चवालीस के। अब क्या करेंगे दोस्तों, ये चौंसठ जो है नीचे रख देंगे, ये एक का मान हो गया दोस्तों, एक सौ चवालीस बटे कितना, चौंसठ कर देंगे। अब देखिए दोस्तों हमें बताने कुल संतरे, दोस्तों क्या बताने, कुल संतरे। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ संतरे लिखा हुआ है, यहाँ सेब लिखा हुआ है। अच्छा यही कन्फ्यूजन है, इसको यहाँ पे भी क्या कर देते हैं, संतरे कर देते हैं ताकि ये कन्फ्यूजन दूर हो जाए। तो दोस्तों अब क्या करेंगे, कुल संतरे कितने माने हमने, सौ, तो सौ से क्या कर देंगे, गुणा। ठीक है दोस्तों, तो किस तरीके से हमने चौंसठ परसेंट प्राप्त किया एक सौ चवालीस के बराबर। अब ये परसेंटेज का मान हमने बटे में रख दिया। अब दोस्तों कुल संतरे कितने मान रखे, सौ, इससे क्या कर दें, गुणा, इसे सोल्व करें दोस्तों। देखिए सोलह चौके चौंसठ, सोलह निम्मे दोस्तों एक सौ चवालीस, चार से सौ कितनी बार गया दोस्तों, पच्चीस बार। अब पच्चीस की और नौ की गुणा करिए तो पच्चीस गुणा नौ दो सौ पच्चीस। तो इस तरीके से दोस्तों हमारा आंसर इस सवाल का क्या आया है, डी आया है, दो सौ पच्चीस। उम्मीद है दोस्तों चीज़ें समझ में आ रही है। अगला बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर। तो आइए दोस्तों इस प्रकार का सवाल देखते हैं कैसे करना है। यहाँ पे लिखा है दोस्तों यदि ए का वेतन बी के वेतन से 50 परसेंट अधिक है, यहाँ पे क्या लिखा है दोस्तों, 50 परसेंट क्या है, अधिक है, और हमें बताना है कि बी का वेतन ए के वेतन से कितना परसेंट कम है। ए का बी से पचास परसेंट अधिक दिया है तो बी का ए से कितना प्रतिशत कम होगा। दोस्तों ये पता करने के लिए देखिए आपको करना क्या है, ये जो भी यहाँ पे वैल्यू दे आप उसे जो की तो लिखें। ठीक है दोस्तों, जो भी वैल्यू दे दोस्तों उसे जो का तो लिखें। अब ये अधिक बताया है तो दोस्तों सौ में आप इसे क्या करें, जोड़ेंगे। सौ में आप इसे क्या करें दोस्तों, जोड़ें। सौ और पचास जोड़ के कितना हुआ, एक, एक सौ पचास। ठीक है दोस्तों, अधिक है तो दोस्तों जोड़ें, और जोड़ने के बाद कहाँ लिख लें दोस्तों, नीचे लिखें। और प्रतिशत निकालने के लिए क्या करते हैं दोस्तों, सौ से गुणा करते हैं, वो गुणा कर दें। तो इस तरीके से दोस्तों अगर यहाँ कम होता और यहाँ अधिक पूछते तो यहाँ क्या करना होता, घटा के, घटा के बटे में लिख रहे होते। तो इस तरीके से दोस्तों पचास से ही काट दिया तीन बार, पचास तीन डेढ़ सौ। अब बताइए तीन से अगर सौ को काट दे दोस्तों कितना होगा, तैंतीस सी सही एक बटे तीन प्रतिशत। इसका मतलब दोस्तों हमारा आंसर क्या हुआ, सी हुआ। ठीक है, उम्मीद है ये सवाल समझ में आया होगा। आगे बढ़ेंगे इसी तरीके के सवाल पे।
तो आइए दोस्तों अगला सवाल देखते हैं। इस सवाल में क्या कहा है, यदि रहीम श्याम से 25% प्रतिशत अधिक कमाई करता है, 25% प्रतिशत अधिक कमाई करता है दोस्तों, तो श्याम रहीम से कितना प्रतिशत कमाई कर, कम कमाई करता है। तो दोस्तों रहीम श्याम से, ये शब्द ऐसे हैं तो यहाँ पे बदल दिए दोस्तों इनको, और यहाँ पे अधिक दिया और यहाँ पे दोस्तों क्या दिया, कम दिया। तो दोस्तों कैसे करेंगे, देखिए क्या बताया मैंने आपको, जो भी आंकड़ा यहाँ दिया है दोस्तों, जो भी संख्या यहाँ दी है उसे यहाँ जो का तो लिखा है। इसके बाद देखें यहाँ क्या है, अधिक है तो या कम है दोस्तों, तो अधिक है तो इसे किसमें जोड़े दोस्तों, आप सौ में जोड़े, अगर कम होता तो दोस्तों घटाते। तो सौ में पच्चीस जोड़े कितना है दोस्तों, एक सौ पच्चीस। इसको आपको कहाँ लिखना है, बटे में लिखना है। और अब आपको प्रतिशत निकालने के लिए दोस्तों क्या कर देना है, सौ से कम, और जो इसे सोल्व करके जो आएगा वही आपका क्या होगा दोस्तों, आंसर होगा। इतने ही प्रतिशत दोस्तों क्या आ जाएगी, आपकी कमी आ जाएगी। ठीक है, तो 25 का 25 लिखेंगे, अधिक है तो नीचे जोड़ के लिखेंगे, और गुणा प्रतिशत के लिए क्या कर देंगे दोस्तों, सौ का से गुणा। तो देखिए दोस्तों पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और पाँच दूनी दस, तो दोस्तों कितना हुआ, बीस प्रतिशत। इस तरीके से इस सवाल का आंसर क्या आया है दोस्तों हमारा, बी है ना, ऑप्शन नंबर बी। उम्मीद है दोस्तों इस प्रकार की चीज़ें क्लियर हो रही हैं। तो बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। तो आइए दोस्तों इसी तरीके का अगला सवाल देखते हैं। इस सवाल में कहा गया है दोस्तों, यदि तेल की कीमत में तीस प्रतिशत वृद्धि होती है, तीस प्रतिशत, जहां अधिक लिख रहा था अब तक दोस्तों सवाल में, इस बार बस वृद्धि लिख दिया है। वृद्धि और अधिक का दोनों का मतलब बढ़ना ही है दोस्तों, तो ये जुड़ेंगे ही, इस बात को हम ध्यान रखेंगे। तो एक परिवार को तेल के उपभोग में कितने प्रतिशत कमी करनी चाहिए जिससे कि खर्चा वही रहे। तो दोस्तों अगर चीज़ें वही रखनी है तो एक में वृद्धि करके दूसरे में कमी तो करनी ही होगी। तो दोस्तों जब भी वृद्धि दे के कमी पूछे तो हम कर क्या रहे, हम कह रहे हैं कि जो भी नंबर यहाँ पर जब संख्या दी हो, जैसे इन्होंने तीस प्रतिशत दिया है तो तीस का तीस लिखिए। अब वृद्धि है तो दोस्तों इसे सौ में क्या करिए, जोड़िए और जोड़ के नीचे लिखिए। तो दोस्तों सौ और तीस जोड़ के कितने हुए, एक सौ तीस, और वो आपने यहाँ बटे में लिखे, और दोस्तों गुणा में क्या कर दिया आपने, सौ कर दिया, इस तरीके से। अब बस अगर आप इसमें कम में क्या कर दे, सौ से गुणा, तो दोस्तों कमी आ जाएगी। देखिए जीरो से जीरो काट दें दोस्तों, कितना हुआ तीन सौ, तीन सौ बटे कितना दोस्तों तेरह। क्या इतनी बात समझ में आ रही है कि दोस्तों हमने तीस का तीस यहाँ लिखा, और क्योंकि ये दोस्तों यहाँ वृद्धि है तो दोस्तों सौ में तीस से जोड़ के हमने कहा एक सौ तीस, वो बटे में लिखा। और प्रतिशत निकालने के लिए दोस्तों हम क्या करते हैं, प्रतिशत निकालने के लिए दोस्तों हम क्या करते हैं, सौ से गुणा करते हैं। तो दोस्तों तीस बटे एक सौ तीस और गुणा सौ, तो दोस्तों जीरो काट दिया, तीन गुणा सौ, तीन सौ बटे कितना दोस्तों तेरह। आइए इसको सोल्व करते हैं, क्यों ना इसको भाग करके देख लें। तो दोस्तों तीन सौ को हम तेरह से भाग करके देख रहे हैं, और दोस्तों बताइए तेरह दूनी कितने दोस्तों छब्बीस, तो ये छब्बीस हुआ दोस्तों। यहाँ घटाएं तो कितना चार, और दोस्तों यहाँ कितना जीरो। अब बताइएगा तेरह तिये दोस्तों उनतालीस, कितना बचा एक। तो करते क्या है दोस्तों, ये जो भागफल है दोस्तों उसको सही में लिखते हैं ऐसे तेईस सही, और जो शेषफल है दोस्तों उसे ऊपर, और जिससे भाग दे रहे होते हैं दोस्तों नीचे बटे में। तो दोस्तों इस सवाल का आंसर आया है तेईस सही एक बटे तेरह, जो कि हमारे ऑप्शन में कहाँ है दोस्तों, डी में। इस तरीके से इसका आंसर आया दोस्तों डी। ठीक, तो बढ़ेंगे अगले सवाल पे दोस्तों। तो आइए दोस्तों इस सवाल को देखते हैं और इस सवाल में अब तक के सवालों में क्या अंतर पैदा हुआ है इसको समझते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों कहा है यदि ए की आय बी की आय से 25% दोस्तों क्या है, कम है। 25% क्या बताया दोस्तों, कम बताया। तो बी की आय ए की आय से कितने प्रतिशत अधिक है ये हमें बताना है। तो दोस्तों देखिए इस बार यहाँ कमी दी है और अधिक पूछा है, अभी तक अधिक देके कमी पूछ रहे थे। तो दोस्तों करेंगे क्या, देखिए जो ये नंबर है वो जो का तो लिखेंगे पहले की तरह ही। तो दोस्तों हमने क्या लिखा, 25 का 25। अब दोस्तों अधिक था या वृद्धि थी तो हम इसे जोड़ देते, कमी है तो दोस्तों बस घटाना है। किसमें से दोस्तों, 100 में से। तो 100 में से आप 25 घटाइए इस बार, और कितना आया दोस्तों, 75। और इसको पहले की तरह बस वहाँ जोड़ के लिख रहे थे बटे में, इस बार घटा के लिख दिया दोस्तों। तो दोस्तों कमी होने पे आप उसे घटा के बटे में लिख दें, और प्रतिशत निकालने के लिए दोस्तों आप किससे गुणा करेंगे, 100 से गुणा करेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से अधिक प्रतिशत आ जाएगा कि कितने प्रतिशत अधिक है ये दोस्तों पता लग जाएगा। तो दोस्तों इसको सोल्व कर देते हैं। चलिए देखिए पच्चीस तीय पिछहत्तर, बताइए दोस्तों कितना हुआ, सौ बटे तीन। और इसी आज ही की क्लास में ये आ चुका है दोस्तों पहले भी कि सौ बटे तीन तो कितना होता है दोस्तों, तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत। इस तरीके से इस सवाल का आंसर क्या हुआ दोस्तों, सी। और कई तरीके के एक ही तरीके के कई सवाल आए हैं दोस्तों, तो उम्मीद है धीरे धीरे चीज़ें समझ में आ रही होंगी। तो बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। तो आइए दोस्तों इस सवाल को देखते हैं। इस सवाल में भी ऐसा ही कुछ कहा गया है दोस्तों। कहा है कि ए का वेतन बी के वेतन से 40% कम है। तो दोस्तों अब तक ये तो समझ में होगा, यहाँ ए का बी से बताएं तो अगली बार बी का ए से पूछते हैं। दोस्तों कम बताया तो अधिक पूछते हैं, अधिक बताया तो दोस्तों क्या पूछते हैं, कम। तो दोस्तों जैसे इसमें कम बताया, हमें तो इसी लाइन से मतलब है, सारा हिसाब किताब इसी से कर लेते हैं। जो नंबर दिया है दोस्तों उसे जो का तो लिख लिया, अब बट्टे के लाइन के नीचे क्या लिखेंगे वो समझते हैं। तो दोस्तों कम है तो सौ में से इसे घटा देंगे। तो दोस्तों सौ में से चालीस गई तो कितना आया, साठ। और इसको कहाँ लिखेंगे, इस बट्टे की लाइन के दोस्तों नीचे। और प्रतिशत निकालने के लिए दोस्तों क्या करेंगे, हम सौ से गुणा करेंगे। इस तरीके से करना है, हर बार हम ऐसे ही कर रहे हैं। तो ये कितने प्रतिशत अधिक होगा दोस्तों, ये इसका मान आ ही जाता है ये। आइए दोस्तों इसको कैलकुलेशन कर देते हैं इसकी। तो दोस्तों बीस दूनी चालीस और बीस तीय साठ। तो दोस्तों दो गुणा सौ कितना हुआ, दो गुणा सौ दोस्तों, इस दो की सौ की गुणा करिए दोस्तों दो सौ, और भाग कितना तीन। अब देखिए दो सौ को तीन से भाग करें तो कितना आएगा समझते हैं। तो दोस्तों दो सौ को अगर मैं तीन से भाग करूं तो तीन छंग अट्ठारह, दोस्तों घटाए तो कितना दो, जीरो उतार लेते हैं। तो दोस्तों तीन छंग अट्ठारह, तो दोस्तों यहाँ कितने बचेंगे दो। तो देखिए कितना हुआ दोस्तों, छियासठ सही, छियासठ सही दो बटे कितना दोस्तों तीन, दो बटे तीन प्रतिशत। तो ये हमारा जो है दोस्तों आंसर हुआ, जो कि कहाँ है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए में। चलिए बढ़ेंगे अगले सवाल की ओर।
तो आइए दोस्तों अगला सवाल देखते हैं। इस सवाल में क्या कहा गया और कुछ अंतर है दोस्तों पहले से इस सवाल में। तो दोस्तों कुछ फ़र्क क्या है वो समझ लेते हैं, एक बार सवाल पढ़ते हैं। कहा गया कि जब एक साइकिल का मूल्य 20 प्रतिशत कम किया गया, दोस्तों जो साइकिल का रेट है, मूल्य है, उसको 20 परसेंट कम कर दिया गया, तो बिक्री की गई साइकिलों की संख्या में 20 प्रतिशत क्या होगी दोस्तों, वृद्धि हो गई, यानी कि बढ़ जाती है। तो दुकान की बिक्री पर क्या प्रभाव पड़ा? कोई दुकान है दोस्तों, तो उस दुकानदार ने क्या किया, साइकिल की जो कीमत है, मूल्य, वो बीस परसेंट कम कर लिया। मान लो सौ रुपये है तो अस्सी रुपये कर दिया। तो दोस्तों साइकिलों की संख्या अगर सौ बिका करती तो एक सौ बीस बिकने लगी। तो दोस्तों दुकान की बिक्री पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो ऐसे किसी भी सवाल में दोस्तों एक बहुत ही अच्छी सी ट्रिक चल जाती है कि अगर उतनी ही कमी और उतनी ही वृद्धि दे दोस्तों तो हमेशा कमी होती है। दोस्तों हमेशा ही क्या होती है, कमी। तो 20 परसेंट तो कम हुआ दोस्तों रेट, और इससे दोस्तों दुकान की जो बिक्री है वो कितनी बढ़ गई, बीस ही बढ़ गई। तो दोस्तों 20 गुणा बीस चिन्ह लगाए दोस्तों, बटे में दोस्तों कितना, सौ। इस तरीके से दो जीरो काट दीजिए और दोस्तों दो दूनी चार और चार प्रतिशत, और हमेशा दोस्तों क्या होनी है, कमी। उम्मीद है दोस्तों इतनी चीज़ें समझ में आई होगी। बस आज इतना ही रखेंगे, तो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।